दोस्तों, आज के वीडियो में lambda cyhalothrin 5% EC Insecticide के बारे में बात करने वाला हूं। तो कुछ मुख्य विशेष कंपनियों का जो मार्केट में उपलब्ध हैं उन दवाओं का नाम बता देता हूं। तो इसके लिए आप सिजेंटा कंपनी के द्वारा बनाए गए कराटे ले सकते हैं, नहीं तो परिजात कंपनी के द्वारा बनाए गए लोक्सले 5 को ले सकते हैं, या फिर Aroxa crop science private limited के द्वारा बनाया गया लोक्सा नाम से मार्केट में उपलब्ध है, आप उसे भी ले सकते हैं, या फिर एच पी एम के द्वारा बनाया गया नॉकडाउन को ले सकते हैं, या फिर सफल एग्रोटेक प्राइवेट लिमिटेड को द्वारा बनाया गया लैम्डा नाम से मार्केट में उपलब्ध है। आप इनमें से कोई भी एक दवा ले सकते हैं, आपको पांचों में सेम टेक्निकल मिलेगा और रिजल्ट भी आपको सेम देखने को मिलेगा। आगे वीडियो में बात करने वाला हूं कि अगर आप इसका उपयोग करते हैं तो इसे आप कौन-कौन सी फसलों पर स्प्रे कर सकते हैं या कौन-कौन से कीटों को कंट्रोल करता है, आपको उपयोग के समय कितना डोज लेना है, इसकी मात्रा कितनी लेनी है और उपयोग के बाद रिजल्ट टाइम कितने दिनों तक रहता है और कीमत इसका मार्केट में क्या मिलेगा, इसके बारे में भी बात करने वाला हूं तथा कुछ मुख्य और विशेष सावधानियां भी बताने वाला हूं जो कि आपको उपयोग के समय ज़रूर ध्यान रखना है, तभी आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। तो किसान भाइयों, जो lambda cyhalothrin 5% EC है, यह ईसी फॉर्म में आता है। ईसी का मतलब होता है इमल्सिफिएबल कंसंट्रेट, अर्थात यह लिक्विड फॉर्म में उपलब्ध होता है। यह एक कॉन्ट्रैक्ट एंड स्टोमेच एक्शन वाला कीटनाशक है, अर्थात जब भी आप इसका उपयोग करते हैं तो जितने भी कीट इसके संपर्क में आते हैं उन्हें तो यह मारता ही मारता है, साथ ही चबाकर खाने वाले कीटों को पेट में जाकर के उन्हें भी मारने का काम करता है। अब बात करते हैं कि इसका उपयोग आप कौन-कौन सी फसलों पर कर सकते हैं। तो आप इसका उपयोग धान की फसल, कपास, मिर्च, बैगन, टमाटर, भिंडी, प्याज, आम, सोयाबीन, कपास इत्यादि बहुत सी फसलों पर आप इसका उपयोग कर सकते हैं। डोज की बात करें तो लगभग आपको 125 एम एल प्रति एकड़ उपयोग करना है और लगभग 150 लीटर पानी एक एकड़ के लिए उपयोग करना है। और लगभग आम की पेड़ पर अगर आप इसका उपयोग कर रहे हैं तो लगभग 15 एम एल प्रति 15 लीटर पानी में मिलाकर आपको स्प्रे करना है, अर्थात आप 1 एम एल प्रति 1 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करें तो आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं कि यह कौन-कौन से कीटों को नियंत्रित करता है। तो यह लगभग सभी प्रकार के कीटों को कंट्रोल करता है, जैसे धान की फसल में stem borer, leaf folder, leaf miner तथा कपास की फसल में बोलवॉर्म, एफिड, जेसिड, माहू, थ्रिप्स और सब्जियों की फसल की बात करें तो उसमें थ्रिप्स, तना छेदक, फल छेदक, और सभी प्रकार के छोटी तथा बड़ी इल्लियों को कंट्रोल करता है। मिर्च की फसल में थ्रिप्स, mite, pod borer, brown hopper इत्यादि सभी प्रकार के कीटों को कंट्रोल करने का काम करता है। इसके अलावा इसका उपयोग मच्छर, कॉकरोच तथा मक्खियों को मारने के लिए भी स्वास्थ्य विभाग द्वारा किया जाता है। पैकेजिंग साइज की बात करें तो यह मार्केट में 50 एम एल, सौ एम एल, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल तथा एक लीटर के पैकेजिंग में उपलब्ध होता है। अब बात करते हैं कि अगर आप इसका स्प्रे एक बार अपनी फसल में करते हैं तो कितने दिनों तक इसका असर रहता है। तो जब आप पहला स्प्रे कभी भी करते हैं तो लगभग 10 से 12 दिनों तक आप इसका रिजल्ट टाइम देख सकते हैं कि उतने दिनों तक यह कीटों को कंट्रोल करता है। प्राइस की बात करें तो लगभग एक लीटर का प्राइस साढ़े पाँच सौ के आसपास आपको देखने को मिलता है और सौ एम एल का प्राइस लगभग सत्तर रुपये के आसपास देखने को मिलेगा। यह प्राइस आपको अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग भी हो सकता है, तो आप अपने यहाँ पता कर सकते हैं कि किस कंपनी का कितने में मिल रहा है। कुछ मुख्य विशेष सावधानियाँ आपको रखने की ज़रूरत है। तो यह बहुत ही जहरीला दवा होने की वजह से इसको आप बच्चों की पहुंच से दूर रखें और कभी भी फसल में फूल आने के समय इसका उपयोग ना करें, क्योंकि यह काफ़ी जहरीला होने की वजह से फूलों पर काफ़ी बुरा प्रभाव डालेगा। इसलिए आप फूल के समय उपयोग ना करें और अगर करते भी हैं तो इसके डोज को कम कर दें, जिससे कि इसका असर फूलों पर ना हो। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में मैंने पूरा डिटेल में समझाने की कोशिश की। अगर आपका फिर भी कोई सवाल रह गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।